हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy A twenty one S के लॉक स्क्रीन अपडेट के बारे में। आप लोग में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे, बहुत से लोग का डाउट होगा कि भाई लॉक स्क्रीन को कैसे अपडेट किया जाए, तो मैं आप लोगों को वो तो बताऊंगा ही। उससे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा बहुत लंबा चौड़ा भाषण यहाँ पे दे देता हूँ कि भाई अपडेट होने के बाद आप लोगों के फ़ोन में लॉक स्क्रीन में क्या बदलाव होगा। सो जैसे आप लोग देखा होगा कि जब भी हमारे फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आता है, कुछ नए नए फीचर्स आते हैं, अच्छी बात है। और कुछ कुछ आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ कुछ जो लैग वगैरह रहता है, बग वगैरह रहते हैं, वो फिक्स यहाँ पे हो जाते हैं। तो लगभग सेम यहाँ पे आप लोगों को लॉक स्क्रीन में भी देखने को मिलेगा अगर आप लोग इसको अपडेट करते हैं, जो कि सैमसंग की काफ़ी अच्छी बात है कि भाई हर एक फीचर में आप लोग को अपडेट प्रोवाइड करता है। ऐसा नॉर्मली तो ऑफिशियल अपडेट यहाँ पे देता ही है, साथ ही साथ हर एक फीचर में आप लोग को अपडेट यहाँ पे प्रोवाइड करता है। सो लॉक स्क्रीन की बात करें तो जैसे आप लोग फेस लॉक यूज़ कर रहे हैं, फिंगरप्रिंट लॉक यूज़ कर रहे हैं, इसमें कोई भी बग्स रहेगा तो फिक्स यहाँ पे हो जाएगा। और किसी भी प्रकार की आप लोग को लॉक स्क्रीन में प्रॉब्लम आ रही है, सारी की सारी यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी अगर आप लोग इसको अपडेट कर दिए तो। किस टाइप से अपडेट करेंगे सब हम इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो के साथ आप लोग बने रहे। सो गाइस देखिए, सबसे पहले क्या करें, आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करिए। यहाँ पे आप लोग को लॉक स्क्रीन सेटिंग मिल रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पे आप लोग को lock screen about lock screen पे क्लिक कर देना है। अभी हमारे फ़ोन में नेटवर्क नहीं, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, बट मैंने यहाँ पे चेक कर लिया, एक अपडेट यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे जैसे मैं रिट्राई पे क्लिक करूँगा, अपडेट का ऑप्शन आ जाता है। सिंपली जैसे आप लोग ए पी के वगैरह इंस्टॉल करते अपडेट करते ना, उस टाइप का ये भी लगभग सेम है। इसको भी आप लोग यहाँ पे अपडेट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोग इसका वर्जन देख सकते हैं और यहाँ पे आप लोग इसको काफ़ी आसान तरीके से अपडेट करेंगे। अपडेट करने के बाद कोई भी आप लोग को फ़ोन को रिस्टार्ट वगैरह नहीं करना पड़ता, सिंपली ऑटोमेटिक ही अपडेट हो जाता है अपडेट करने के बाद। और आप लोग को नए फीचर्स और इनहेंसमेंट मतलब कुछ एडवांस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सो गाइस, अगर आप लोग की प्रॉब्लम है लॉक स्क्रीन में किसी भी प्रकार की, सो अपडेट के माध्यम से आप लोग यहाँ पे सॉल्व कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.